नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है कि धन। जी हाँ दोस्तों, आपकी ज़िंदगी में धन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, हम सब की ज़िंदगी में धन की, पैसे की आवश्यकता सभी को होती है और उसका एक अलग ही स्थान है। तो बहुत आज का प्रश्न ये है कि धन किस ग्रह की महादशा में या किस आयु में आएगा, और अगर आपका बिजनेस खराब हो गया है तो वापस कब से फिर से स्टार्ट होगा और कब से पैसे आने की स्थिति ठीक होगी, और या फिर किस महादशा में या अंतर्दशा में आपको धन की प्राप्ति होगी, तो वो हम आज की वीडियो में बताएंगे। तो किस तरीके से इस तरीके से करना है हम आपको अब आज की वीडियो बताएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, चैनल से रेड बटन होगी इसको क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में रिंग बेल होगी इसको प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। समस्या हो तो मेल कर दीजिएगा nitin549@gmail.com पर। डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है, लोशो की क्लासेस स्टार्ट है, वैदिक के लाल किताब, टैरो, पामिस्ट्री, vastu, मैच के प्रेडिक्शन क्लास स्टार्ट है, नोट्स भी उपलब्ध हैं, आपको मिल जाएंगे। अब चलते हैं टॉपिक की तरफ कि धन किस आयु में आएगा। दोस्तों यहाँ पे मैंने कुंडली बनाई है, आप लोग अपनी लग्न कुंडली ले लीजिएगा और उसमें जहाँ पे यहाँ पे मैंने एक नंबर लिखा है, एक नंबर आ, आपकी कुंडली में ये लग्न का हाउस होता है, यहाँ एक नंबर से लेके बारह नंबर तक की कोई भी राशि लिखी हो सकती है, ठीक है। तो वो आपका लग्न का स्वामी हो जाता है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको कोई भी लग्न हो आपका वो देखना है, उसके हिसाब से स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने मेष लग्न लिया है। तो अब आपको करना क्या है, कुंडली का द्वितीय भाव धन का भाव होता है, तो वहां पे देखना है कि कौन सा ग्रह बैठा है और कौन सी राशि है। फिर उसके बाद चतुर्थ भाव देखना है और उसमें ये देखना कि कौन सा ग्रह है और कौन सी राशि है। फिर उसके बाद नवम भाव देखना है, भाग्य भाव, फिर उसके बाद दसम भाव और फिर एकादश भाव देखना है सेम प्रोसेस में। तो उससे पहले सारे ग्रहों का कुछ नंबरों का अंक होता है, हर ग्रहों का मूलांक होता है। तो ऐसे सूर्य का नौ, चंद्रमा का आठ, मंगल का सात, राहु केतु का जीरो है और गुरु छः, शनि पाँच, बुध चार, ठीक है, और शुक्र तीन, राहु केतु का जीरो अंक होता है। तो अब आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपके द्वितीय भाव में एक से लेकर बारह नंबर तक की कोई भी राशि लिखी हो, उस राशि का द्वितीय भाव का राशि नंबर लिखिए। फिर चतुर्थ भाव यानी कि यहाँ पे फोर्थ हाउस है जहाँ पे मंगल लिखा है, वो यहाँ आपका चतुर्थ भाव है, इसमें भी एक से लेकर बारह नंबर तक की कोई भी राशि लिखी होती है उसको नोट कर लीजिए, ठीक। फिर उसके बाद आपको नाइन्थ हाउस जो भाग्य भाव है उसकी भी जो राशि नंबर है वो नोट कर लीजिए। फिर टेंथ हाउस उसकी भी जो राशि नंबर है वो भी नोट कर लीजिए और इलेवेंथ हाउस उसकी भी राशि नंबर वो नोट कर लीजिएगा, ठीक। फिर इन राशियों का योग कर लीजिएगा, आएगा यहाँ पे टोटल योग छत्तीस। अब आपको क्या करना है कि इन्हीं हाउस में जो ग्रह बैठे हैं उन ग्रहों के अंक ले लीजिएगा और उसको जोड़ लीजिएगा। तो यहाँ पे सेकंड हाउस में चंद्रमा बैठा, चंद्रमा का अंक आठ है। चतुर्थ भाव में मंगल बैठा, मंगल का अंक है सात है। और नवम भाव में गुरु बैठा, गुरु का अंक है छह। दसम भाव में बुध बैठा, बुध का अंक है चार। एकादश भाव में शनि बैठा है, शनि का अंक है पांच। इसको टोटल करके देखा तो तीस आया। अब इनको क्या करना है कि राशि का अंक और ग्रह का अंक जोड़ लेंगे तो टोटल आ जाएगा जी छः तीन तीन छः, यहाँ पे छाछठ आ जाएगा, ठीक है, छाछठ सिक्सटी सिक्स। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सिक्सटी सिक्स है, इसको डिवाइड करना है बारह से, ठीक। तो बारह से इसको डिवाइड करिए तो क्या आ जाएगा, बारह बारह चौबीस, बारह छत्तीस, पच्चीस अड़तालीस, बारह पंचे साठ, बारह छः बहत्तर, तो बारह पंचे साठ, छः पाँच बार गया, तो यहाँ पे रिमाइंडर बचा छः, ठीक है। तो ये छः आपका यहाँ पे आ जाएगा, ठीक, जो रिमाइंडर है वो छः, तो उस रिमाइंडर को देखिएगा छः अंक। तो अब ये आपको, आपको क्या करना है, द्वितीय भाव से छः घर गिनना है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। तो छः नंबर पे जो भी अंक आ जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे सात अंक नंबर आ रहा है, सात नंबर की राशि आ रही है, तो शुक्र की महादशा, अंतरदशा या प्रत्यांतर में आपके पास धन आने की संभावना बढ़ेगी। अगर वो निकल चुका है शुक्र, तो फिर इसके बाद आपको क्या करना है, अपना चतुर्थ भाव से गिनना है, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे नवम भाव में आ रही है धनु राशि आ रही है, यानी बृहस्पति इसका मालिक होता है, तो बृहस्पति की ग्रह की महादशा अंतर्दशा में आएगा। अगर ये भी नहीं इसमें निकला है तो फिर आप इसमें देखिएगा नवम भाव से एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे भी शुक्र आ रहा है, तो शुक्र वाले को इंपॉर्टेंट है, यानी कि शुक्र ग्रह आपका मेन ग्रह ऐसा है जो आपको धन प्रदान करेगा। इसी प्रकार दसवें भाव से देखेंगे, दसम भाव से ही सीधे सप्तम भाव होता है, तो ये आ जाएगा, इससे पहले आएगा तो छठा भाव यहाँ पे तीन, तीन नंबर, तो यहाँ पे बुध आता है, तो बुध की महादशा अंतर्दशा में भी आपको धन आएगा। फिर इसके बाद एकादश भाव से चेक कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे चंद्रमा। फिर उसके बाद चंद्रमा की महादशा में आपको, तो अब आपको ये क्या करना है, ये मैंने हर ग्रह के हिसाब से अंक जो गिना है, भाव गिना है, छह भाव, तो वो इसलिए देखिए जब आपको धन के बारे में पता करना है कि धन आपकी लाइफ में कब आएगा, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे आपका देखिए छठे भाव यानी कि धन का जो कारक ग्रह है वो शुक्र ग्रह है आपको। और जब आपको लाभ होना है तो लाभ के लिए देखिए यहाँ से जब गिनेंगे तो छः, एक दो तीन चार पाँच छः यानी चंद्रमा, तो लाभ आपको कौन दिलाएगा, चंद्रमा ग्रह दिलाएगा, ठीक है। और अगर आपके भाग, भाग के द्वारा यानी कि अचानक कभी धन की प्राप्ति होना के लिए सोच रहे हो तो एक दो तीन चार पाँच छः यानी शुक्र, यानी कि शुक्र कहीं ना कहीं भाग्य का ग्रह है और धन प्राप्ति का बहुत ही मजबूत प्लेनेट है, बन रहा है आपके चार्ट में, तो शुक्र ग्रह आपको दिलाएगा। इसी प्रकार नौकरी ये छूट गई है, नौकरी कब मिलेगी, तो किस ग्रह की महादशा अंतर्दशा मिलेगी, तो यहाँ पे ऐसे करेंगे तो यहाँ पे बुध इंपॉर्टेंट आ जाएगा, क्योंकि छठा घर यहाँ पे बुध तीसरा घर पड़ता है। तो इस तरीके से आप लोग जान सकते हो कि आपको धन की प्राप्ति किस महादशा अंतर्दशा या प्रत्यांतर में हो सकता है, या फिर कौन से ऐसे ग्रह हैं जो धन के कारक है, कौन से आपके लाभ के कारक है, ये हम आपकी कुंडलियों में आप लोग जान सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों हेल्प चैनल को देखने के लिए। Please please subscribe the channel. समस्या हो तो मेल कर दिएगा nitin five four nine at the rate Gmail dot com पर। डिस्क्रिप्शन में mail I D, Lo Shu classes start, वैदिक के लाल किताब, टैरो, PALMISTRY, VASTU, मैच के प्रेडिक्शन क्लासेस स्टार्ट, आप ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों हेल्प चैनल को देखने के लिए। Please please subscribe the channel.